इसे बीच बड़ी खबर है, मशीन खराब होने से तनल में फसे मजदूरों के परिशनों की बेचैनी बढ़ गई है लेकिन उत्राखन की सीम धामी का कहना है कि कल सुभा तक सफलिता मिल सकती है मजदूरों से बात हुई है वो ठीक हैं सीम धामी ने ये कहा खाना पानी समय से उन तक लगातार पहुचाया जा रहा है हैदराबाद से और मशीन को काटने के लिए प्लास्मा मशीन मंगवाई गई है वो पहुचेगी उसके बाद और मशीन को काटा जाएगा जिसके बाद फिर आगे का जो ऑपरेशन है वो शुरू होगा कल सुभा तक सीम धामी ने एक उम्मीद बांदने की कोशिश की है उन्होंने का कि कल सुभा तक कोई अच्छी ख़बर आ सकती है जितने भी हमारे पास राष्टे हो सकते हैं उन तक पहुंसने के उनको बाहर निकालने के उन सभी पर काम होगा है सारे ही संसाधन यहां पर उपलब्द हैं और जो संसाधनों के आवसकता पढ़ रही जैसे पलाजमा कटर यहां पर नहीं था पलाजमा कटर तकाल मगाया गया है अमने भी जो संसादनों के आवसकता पढ़ रही है चाहे अमने टेक्नोलोजी के आवसकता पढ़ रही है सभी यहां पर उखलत करवाई है तो सीम धामी को आपने सुना लगातार वो नजर बनाई हुए है वहाँ पर जाकर के जाइजा भी लिया सन्जी तिर पार्टी भी लगातार बने वे संजय सीम यह उम्मीद बांदने की कोशिश जरूर कर रहे हैं हाला कि वहाँ पर क्या परिशानिया है क्या जटिलता के उसके बारे में भी अंकित और दीपक लगातार बता रहे हैं लेकिन सीम यह कहने कि कल सुबह तक हो सकता है को एक ची ख़बर मिले सफलता मिल जाए बिल्कुल दीपा चार दिन से मुक्वंत्री उत्तरकासी में ही डेरा डाले हुए हैं लगातार यहां कैम करे हुए हैं यहां उन्होंने अपना मिनी सचिवाले तक इस्थापित कर दिया है और आज फिर वो यहां पर आये लगातार हर दिन वो यहां जाए जालिया उन्होंने रेस्क्यू ऑपरेशन किस तरह चल रहा है क्या कमिया है क्या दिक्कते हैं क्या परिशानी है क्या साधन संसाधन और चाहिए इसको ले करके अधिकारियों के साथ में विस्तार से बैटक की उन्होंने यह भी कहा कि कल जो प्लाज्मा मशीन है वो आ जब तक प्लाज्मा मशीन यहां नहीं पहुंसती है और जो अगर मिशीन की बिड़ है उनको जब तक काट करके बाहर नहीं निकाल दिया जाएगा तब तक जो रेस्क्यू ऑपरेशन है वो आगे नहीं बढ़ पाएगा क्यों पूरी तरह जाम हो रखा है प्लाज्मा मशीन उनके बिड़ से जाम हो रखा है उसको निकालने का काम किया जाएगा और उसके बाद जो लेवर हैं की वो एक एक करके वीतर जाएगी और मैनुली उसको देखे कि पहले सो आफ सेक्षन आया है वो क्या है उसको काट करके हटाया जाएगा बाद में बढ़ काम और मशीन कर भी थी वो मैनुली वहाँ पर अब किया जाएगा प्लाजमा मशीन आएगी और मशीन के जो हिस्सा अंदर फसा हुआ उसको काटा जाएगा उसके बाद फिर काम आगे बढ़ेगा अभी भी वहाँ पर काम जो एक्सपर्स की टीम है वो लगातार आगे बढ़ा रहे हैं अब बाते में सर्यों का जाल है मशीन के ब्लेड सर्यों के जाल में फस गई थे हर दो से तीन फीट मलबे में मौझूद सर्या रास्ता रोक लेते थे और इसलिए लोहे से टक्रा कर और मशीन वहाँ पर तूट गई जिसके बाद उसको हटा दिया गया अब मैनुवल ड्रिलिंग जा रहा है अगे का जो पूरा प्लैन है जो तइयारी है उसके बारे में यह जानकारी मैनुवल ड्रिलिंग का प्लैन में बनाया जा रहा इस पर भी लगातार विचार हो रहा के एक तालिस मजदूर भीतर फसेव हैं चौदा दिन आज हो चुके हैं और एसकी ऑपरेशन लगातार आज भी चल रहा है लेकिन दिन में ओगर मशीन का जो काम था वो रुका जैसे ही घड़ी का काटा दो बहर धाई पे आए बपीता जी इनकी तरह आप भी देगे अपना फेवरिट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव आप अपने स्मार्ट टीवी पर एबीपी नियूज आपको रखे आगे